आप सभी सिविल इंजीनियर्स का हार्दिक स्वागत करता हूँ REINFORCE के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। नमस्कार आदाब, मैं Nishant Goswami, director reinforce group और आप सभी लोगों के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। आज हम लोग आज के सेशंस में हम लोग Tendering और Contract के बारे में जानकारी देंगे और देखेंगे कि Tendering क्या होता है और Contract क्या होता है, क्यों Tendering ज़रूरी है क्लाइंट के लिए भी और contractor के लिए भी, और क्यों Contract ज़रूरी है क्लाइंट के लिए भी और contractor के लिए भी। आने वाले सेशंस में, आने वाले दिनों में हम लोग ये सीरीज़ बनाने जा रहे हैं। आपको हमारे चैनल पे सीरीज़ मिलेंगे Tendering और Contract मैनेजमेंट का। इसमें हम लोग हर चीज़ बताने जा रहे हैं, बिडिंग कैसे होता है, Tender के कितने टाइप्स होते हैं, Tender डॉक्यूमेंट्स कैसे प्रिपेयर करते हैं, कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट्स क्या होता है, क्लास ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होंगे। तो इन सारे चीज़ों का हम लोग बड़े डिटेल में हम लोग अपने आने वाले सीरीज़ में डिटेल में सीक्वेंस वाइज हम लोग वीडियो बनाएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अब अगर अभी तक आपने, यदि आपने अभी तक video like, share and subscribe नहीं किया होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस कीजिएगा तो इससे आप लोगों के पास नोटिफिकेशन जाएगा कि हमने वीडियो अपलोड किया है, ताकि आपको कोई वीडियो छूट ना पाए सीक्वेंस वाइज में। तो सेशन स्टार्ट करते हैं, Tendering और Contract के बारे में जानेंगे आज के सेशंस में। मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा कि Tender क्या होता है। तो एग्जाम्पल आप ले लेते हैं कोई दो पर्सन, एक पर्सन है जो कि नॉन टेक्निकल है और एक पर्सन है जो कि टेक्निकली साउंडेड है थोड़ा। तो दोनों को सपोज शॉपिंग मॉल बनवाना है अपना, उसको भी शॉपिंग मॉल बनवाना है और टेक्निकल वाले को भी, टेक्निकल जो बंदा है उसको भी अपना शॉपिंग मॉल बनवाना है, नॉन टेक्निकल बंदा है उसको भी शॉपिंग मॉल बनवाना है। तो जो नॉन टेक्निकल है उसको शॉपिंग मॉल बनाना तो किसी ना किसी बिल्डर, किसी ना किसी contractor को तो हायर करेगा, जाएगा। तो नॉन टेक्निकल है उसको नहीं मालूम है कैसे प्रोसीजर है क्या है, तो वो डायरेक्ट किसी के बताया हुआ बिल्डर के पास चला गया फॉर एग्जांपल, या contractor के पास चला गया, मतलब डायरेक्ट वो सेलेक्ट कर लिया कोई एक contractor को। अब वो contractor क्या करेगा, अपने हिसाब से मतलब स्पेसिफिकेशंस बताएगा कि आपका ये स्पेसिफिकेशंस होगा, आपका ये हम इतना बजट में करेंगे। तो उस नॉन टेक्निकल वाले को तो जानकारी है नहीं, तो वो क्या करेगा, वो उसको मानना पड़ेगा, तो वो मान लिया। अब उसको प्रोजेक्ट दे दिया, अब वो प्रोजेक्ट करा रहा है, तो वो प्रोजेक्ट करेगा, तो वो प्रोजेक्ट करेगा तो किस किस चीज़ से परेशानी से गुजरना पड़ सकता है उस नॉन टेक्निकल क्लाइंट को, क्वालिटी से समझौता करना पड़ सकता है, क्योंकि वो तो जो मन में आएगा वो क्वालिटी लगाएगा, क्योंकि आपने डायरेक्ट गए हो, आप उस उससे कोई अपने अपना कोटेशन नहीं दिए, कुछ नहीं दिए, आप डायरेक्ट उसको हायर कर लिए हो। तो वो तो अपने हिसाब से क्वालिटी लगा रहा है, अपने हिसाब से बजटिंग बिल बना रहा है आपका जो है, तो आपको मानना पड़ेगा। नहीं मानोगे तो क्लैश होगा। तो मतलब क्लैश होगा तो क्या होगा, क्लैश अगर होगा तो आपके क्वालिटी पे इफेक्ट आएगा, आपके प्रोजेक्ट पे इफेक्ट आएगा, मतलब आपके प्रोजेक्ट इन्फ्लुएंस होगा। और वहीं एक तरफ जो टेक्निकल बंदा है, जो टेक्निकल आदमी है, जिसको अपना शॉपिंग मॉल बनवाना है, वो क्या किया, प्रॉपर प्रोसीजर के थ्रू उसने क्या किया, एक इनविटेशन बनाया, प्रपोजल बनाया और वो न्यूज़पेपर में निकाला। फॉर एग्जांपल न्यूज़पेपर में निकाला या ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू उसने रिलीज किया। जो ये प्रपोजल और इनविटेशन जो मैं बोल रहा हूँ, जिक्र कर रहा हूँ, इसी को Tender बोलते हैं। तो ये न्यूज़पेपर के थ्रू निकाला या ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू निकाला, तो बहुत सारे कई सारे कैपेबल, कैपेबल और या एलिजिबल कॉन्ट्रैक्टर्स होंगे। उसने अपने क्या किया, जो टेक्निकल बंदा है उसने पहले ही मेंशन कर दिया कि भाई मेरा बजट ये है, मेरा आ, हमें ये ये क्वालिटी चाहिए, हमारा ये ये मटेरियल लगना चाहिए, उसने सारा मेंशन कर दिया। साथ में ये भी मेंशन कर दिया कि जिसका टर्नओवर इतना हो, सपोज जिसका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर वही एलिजिबल है हमारे प्रोजेक्ट को करने के लिए। ये सारे चीज़ें उसने टेक्निकल स्पेसिफिकेशन में मेंशन कर दिया है अपने प्रपोजल के साथ। अब जो भी इंटरेस्टेड इच्छुक कॉन्ट्रैक्टर होंगे जो कि एलिजिबल हैं, वो सब प्रोजेक्ट उनके इनविटेशन के अगेंस्ट में, उनके इनविटेशन प्रपोजल जो आया है उसके अगेंस्ट में वो अपना रेट डालेंगे, अपना क्वालिटी बताएंगे, अपना टाइमलाइन बताएंगे कि सर मैं इतना टाइम में कर लूँगा, मेरा रेट कोटेशन ये है। तो इससे क्या होगा कि कॉन्ट्रैक्टर मतलब जो वो टेक्निकल बंदा है उसके पास अपॉर्चुनिटी है सिलेक्शन करने का, एक अच्छे बंदे को सेलेक्ट कर सकते हैं, एक अच्छे कॉन्ट्रैक्टर को सेलेक्ट कर लेगा अपने मन मुताबिक। उससे क्या होगा, कंपटीशन देखा, उसको रेट का कंपैरिजन करेगा, टाइमलाइन का कंपैरिजन करेगा, फिर दिखेगा कि हमारे क्वालिटी जो हमारे क्वालिटी जो हमने बोला है, जो हमने स्पेसिफिकेशन में दिया है, वही क्वालिटी से तो समझौता तो कर ही नहीं सकता क्योंकि हमने पहले से मेंशन कर दिया। तो किसको ज़्यादा फायदा होगा, नॉन टेक्निकल वाला बंदा को या टेक्निकल वाले बंदे को? आप सभी लोगों को जवाब पता चल गया होगा कि किसके तरफ आप, किस प्रोसीजर से आप जाना चाहेंगे। अगर आप ही को कोई प्रोजेक्ट करना हो तो किस प्रोसीजर के थ्रू जाइएगा, डायरेक्ट कोई सिलेक्शन कर लीजिएगा या एक प्रॉपर प्रपोजल निकालिएगा, कंपटीशन आप देखेंगे, उसमें आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फिक्स करेंगे, उसमें बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे, टेक्निकल देखेंगे उसका कि टेक्निकल बैकग्राउंड क्या है, तब आप सिलेक्शन करेंगे ना कॉन्ट्रैक्टर का। तो इस वाले दूसरे तरफ जो है टेक्निकल बंदा जो, जो प्रोसीजर के थ्रू जा रहा है, Tender के थ्रू जा रहा है, इसको ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसलिए मैं बताना चाहूँगा कि Tender जो है एक क्लाइंट के लिए भी इम्पोर्टेंट है और Contractor के लिए भी इम्पोर्टेंट है। क्लाइंट के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है? क्लाइंट को फ़ायदा ये है कि उसके पास अपॉर्चुनिटी होगा कि सिलेक्शन कर सकता है पाँच दस Contractor के बीच में से किसी एक Contractor को, ताकि वो कंपटीशन देख ले मार्केट में क्या कंपटीशन है। उसके पास अपॉर्चुनिटी ढेर सारा है, उसको नहीं तो उसको, उसको नहीं तो उसको, किसी ना किसी को सेलेक्ट कर लेगा और अपने स्पेसिफिकेशन के हिसाब से काम करा सकता है, रेट कोटेशन देखेगा, सब चीज़ देखेगा। इसलिए Tender ज़रूरी हो जाता है क्लाइंट के लिए। तो Tender क्या होता है? एक तरह का प्रपोजल होता है, इनविटेशन होता है क्लाइंट के तरफ से कई सारे Contractor जो कि एलिजिबल हैं, ओपनली रिलीज कर दिया जाता है कि भाई मुझे यहाँ पे शॉपिंग मॉल बनाना है, मेरा ये स्पेसिफिकेशंस है, मेरा बजट ये है, मेरा टाइमलाइन ये है। अब जो भी इच्छुक एलिजिबल कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो आइए, पार्टिसिपेट कीजिए और अपना अपना रेट कोटेशन बताइए, अपना टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस बताइए। हमें जिसको चूज करना होगा, जिसको हमें सेलेक्ट करना होगा, हम सेलेक्ट करेंगे। तो इस पूरे प्रक्रिया को हम लोग Tender बोलते हैं। तो tender is a invitation from client to the various contractors for selecting the final contractor. So ये Tender हो गया। अब Tender कई तरह के होते हैं जो कि हम लोग अपने आने वाले सीरीज़ में हम लोग पूरे डिटेल में हम लोग देखेंगे आने वाले वीडियोस में। बात करते हैं कि Tender जो होता है, अब Tender कौन निकाल सकता है? अब गवर्नमेंट क्लाइंट है तो गवर्नमेंट क्लाइंट तो टेंडरिंग प्रोसीजर तो निकालेगा ही निकालेगा। अगर आप प्राइवेट अपना कोई प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ बना रहे हैं तो क्या आप Tender निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। आप भी उसी Tender प्रोक्योरमेंट के थ्रू जा सकते हैं, उसी Tender प्रोसीजर के थ्रू जा सकते हैं, ताकि आपका क्वालिटी से समझौता ना हो सके, आपकी चीज़ें सही से एग्जीक्यूट हो जाए, चीज़ें सही से कंप्लीशन हो जाए। तो प्राइवेट Contract, प्राइवेट क्लाइंट भी Tender निकाल सकता है और गवर्नमेंट क्लाइंट तो Tender निकालता ही निकालता है। अब इंडिया में क्या है, 28 स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज लगभग आठ, तो पूरा मिला के हर स्टेट गवर्नमेंट का पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट होता है। पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट मतलब पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, और सेंट्रल गवर्नमेंट का central public work department CPWD है। और भी गवर्नमेंट के बहुत सारे इंटरप्राइजेस कंपनीज हैं, पीएसयूज हैं, बहुत सारे हैं। तो सबका एक अपना Tender पोर्टल चलता है। जैसे हर स्टेट का Tender पोर्टल चलता है, e-procurement, फॉर एग्जांपल हरियाणा, तो हरियाणा गवर्नमेंट का अपना एक ई पोर्टल वेबसाइट है। फॉर एग्जांपल पंजाब, तो पंजाब का अपना ई पोर्टल वेबसाइट है, और सबका पीडब्ल्यूडी कवर गवर्न करता है। तो उस पोर्टल के थ्रू इंफॉर्मेशन निकालता है, इनविटेशन निकालता है। उस पोर्टल में हमें एक्सेस करने आना चाहिए। उस पोर्टल पे कैसे हम लोग Tender फाइंड आउट करेंगे, कैसे Tender बिडिंग करेंगे, ये सब चीज़ हमें उस पोर्टल पे जाके करना होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में देखेंगे अपने आने वाले सीरीज़ में। तो Tender क्या होता है मैंने आप लोगों को बताया। Tender एक तरीके का इन्विटेशन है क्लाइंट के तरफ से कॉन्ट्रैक्टर्स लोगों के लिए कि आप आएँ, अपना अपना कोटेशंस दें और हम लोग फाइनल सिलेक्शंस करेंगे। अब बात करते हैं Contract क्या होता है। तो जैसे कि Tender, आपका Tender निकला, Tender रिलीज हुआ और Tender रिलीज के साथ, Tender के साथ बी ओ क्यूज़ ये सारे चीज़ अपना क्लाइंट देता है, अपना बजटिंग देता है, दैट इज़ फाइनेंशियल, अपना कोटेशंस तैयार करके क्लाइंट देता है, Tender के साथ ड्राइंग्स देता है। तो ये सारे ड्राइंग्स और बी ओ क्यू के अगेंस्ट में जो भी इंटरेस्टेड कॉन्ट्रैक्टर्स हैं ये अपना रेट बताते हैं, रेट कोटेशंस करते हैं। अब कितने तरह के बी ओ क्यूज़ हैं ये सारी चीज़ हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स रेट कोटेशंस करेगा, रेट कोटेशंस के बाद क्या होता है, बिडिंग, मतलब जो रेट कोटेशंस कर रहा है उस प्रोसीजर को हम लोग कॉन्ट्रैक्टर जो रेट कोटेशन कर रहा है क्लाइंट के बी ओ क्यू के अगेंस्ट में, इस रेट कोटेशन के प्रोसीजर को हम लोग बिडिंग प्रोसीजर बोलते हैं। बिडिंग हो रहा है मतलब बिडिंग चल रहा है। तो जो भी कॉन्ट्रैक्टर्स हैं ये अपना अपना बिडिंग अमाउंट बताएंगे। सारा बिड होने के बाद अब क्लाइंट क्या करेगा, बिड इवालुएट करेगा, बिड का कैलकुलेशंस करेगा, मतलब सेलेक्शंस करेगा कि Contract किस कॉन्ट्रैक्टर के पास मतलब हम लोग तरफ जाएं, किस कॉन्ट्रैक्टर को हम लोग सेलेक्ट करें। तो फॉर एग्जांपल कोई एक कॉन्ट्रैक्टर सेलेक्ट हो गया, मतलब final selection of contractor bid evaluation होने के बाद हमने सेलेक्ट कर लिया, क्लाइंट सेलेक्ट कर लिया कि ये हमारे फाइनल कॉन्ट्रैक्टर होंगे। तो जो फाइनल कॉन्ट्रैक्टर होंगे उनको जब प्रोजेक्ट अवार्ड किया जाएगा उससे पहले एक फॉर्मल पूरा नॉर्म्स एंड कंडीशंस एग्रीमेंट किया जाता है। नॉर्म्स एंड एग्रीमेंट मतलब क्या हुआ, उसी को हम लोग Contract बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप कहीं जा रहे हैं, किसी सिटी में आपको घर लेना है रेंट पे, कोई फ्लैट ले रहे हैं रेंट पे, तो वहाँ पे भी एग्रीमेंट बनता है। तो वो एग्रीमेंट किसके तरफ से होता है, हमारे लिए फर्स्ट पार्टी कौन है, ऑनर है। तो ऑनर क्या करेगा, अपना पूरा नॉर्म्स एंड कंडीशंस तैयार करके रखेगा और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से एग्रीमेंट पे साइन होता है। ठीक वैसे ही कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में Tender निकलने के बाद, बिडिंग होने के बाद प्रोजेक्ट जब अवार्ड किया जाता है कॉन्ट्रैक्टर को, फाइनल कॉन्ट्रैक्टर को, तो उस समय क्लाइंट क्या करता है, अवार्ड करने से पहले, मतलब प्रोजेक्ट देने से पहले, हैंडओवर करने से पहले पूरा टर्म्स एंड कंडीशंस तैयार करता है। और वो टर्म्स एंड कंडीशंस जो होता है उसी को हम लोग Contract बोलते हैं। और उस Contract पे आपको कॉन्ट्रैक्टर को भी साइन करना होता है और क्लाइंट की तरफ से तो रहता ही है, तो दोनों को साइन करना होता है। तो एक बार Contract साइन होगा तो प्रोजेक्ट अवार्डेड होता है, मीन्स बोलते हैं कि उसको प्रोजेक्ट हैंडओवर कर दिया जाए। अब ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस है, कॉन्ट्रैक्ट्स जो मैं बोल रहा हूँ उसको एग्रीमेंट भी बोलते हैं। तो किस चीज़ पे एग्रीमेंट होगा, पॉइंट्स क्या होगा, जनरली किस चीज़ पे होगा, क्लाइंट किस चीज़ पे समझौता करना चाहता है, उससे एग्रीमेंट करना चाहता है, किससे, contractor से। टाइमलाइन, ड्यूरेशन, टाइमलाइन या ड्यूरेशन कि भाई मेरा पूरा टाइमलाइन ये है, दस महीने का प्रोजेक्ट है और हमारा फर्स्ट वर्क ऑर्डर जैसे फॉर एग्जांपल फाउंडेशन है तो फाउंडेशन हमारा दो महीना में कंप्लीट हो जाना चाहिए। ग्राउंड फ्लोर है तो ग्राउंड फ्लोर हमारा तीन महीना में कंप्लीट होना चाहिए। मतलब टोटल टाइम फ्रेमिंग वो पहले से दे देता है, क्लाइंट दे देगा एग्रीमेंट में कि उस टाइम फ्रेमिंग हमारा जो टाइम है उस टाइम के थ्रू आप, आप, आपको परफॉर्म करना है, एग्जीक्यूट करना है। हाँ, उसमें डिले होगा चाहे जो भी होगा, बहुत सारे रीज़न होते हैं जैसे ज्योग्राफिकल कंडीशन है, वो सारे हम लोग डिटेल में देखेंगे, तो उसमें कंपनसेशन भी मिलता है। मतलब एग्रीमेंट होता है चार चीज़ों पे। वो चार चीज़ क्या होगा, मेन पॉइंट्स। देखिए बहुत तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, बहुत तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, लमसम Contract होगा, बहुत तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, फिक्स Contract होगा, लेबर Contract होगा, मटेरियल बेस्ड Contract, बहुत तरह के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, वो हम लोग डिटेल में देखेंगे आगे के वीडियो में। लेकिन किस चीज़ पे सारे कॉन्ट्रैक्ट्स में चार ही पॉइंट कॉमन होता है। किस चीज़ पे एग्रीमेंट करेगा क्लाइंट contractor से, तो टाइम से पे एग्रीमेंट करेगा। दूसरा कॉस्ट, रेट, बिल पेमेंट, मतलब टाइम पे किया कि किस तरह से करना है काम। दूसरा कॉस्ट मतलब जो आपने कोटेशन डाला है उसके हिसाब से आपको बिल बनाना है, और क्लाइंट बताएगा कि आपको बिल पेमेंट जो हम लोग करेंगे कैसे पेमेंट करेंगे। कैसे पेमेंट करने का मतलब है कि up to the plinth level आप काम करेंगे तो इतना परसेंटेज ऑफ आपका Contract वैल्यू मिलेगा, अप टू लिंटल लेवल काम करेंगे तो इतना परसेंटेज आपको पेमेंट हम लोग देंगे। मतलब ये एक तरीका से बिल पेमेंट का शेड्यूल हो गया, कॉस्ट का शेड्यूल हो गया कि हम लोग पेमेंट ऐसे, मतलब फाइनेंशियल एग्रीमेंट आप बोल सकते हैं। थर्ड हमारा किस पे होगा, क्वालिटी पे। तो क्वालिटी मतलब क्या कि जो भी हम क्वालिटी स्पेसिफिकेशन चाहते हैं, जो कि हम अपने बीओक्यू में दे रखे हैं या अपने क्वालिटी प्लान में दे रखे हैं, उससे समझौता हम लोग नहीं कर सकते हैं, उससे मतलब कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं। जो भी हमें क्वालिटी चाहिए वो क्वालिटी हमें डिलीवर आप करके दोगे। चौथा होता है पेनाल्टी। पेनाल्टी मतलब अगर ये सारे चीज़ें अबव जो भी मेंशन है वो सारे चीज़ों में आप फेलियर होंगे तो आपसे पेनाल्टी, लिक्विडिटी, डैमेजेस, चार्जेस लिया जाएगा। और पेनाल्टी कई तरह के होते हैं, तो वो सारे चीज़ हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो हम लोग आने वाले अगले वीडियोस में हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ Tender क्या होता है, कई तरह के टेंडर्स होते हैं। तो टेंडरिंग का सेशन चलेगा, उसके बाद हम लोग Contract के सेशन सीरीज बनाएंगे। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हम लोग सीरीज जो बनाएंगे आप लोगों के पास टाइम टू टाइम अपडेट होता रहे। Thank you so much, thanks for your patience.